तो आज के इस वेडियो में हम बात करेंगे AMD के नियू और लेटिस ग्राफिक काड के बारे में जो की है Radeon RX 5700 और 5700 XT and the reason why I am super excited for this graphic card to test क्योंकि यहाँ पर AMD ने इन न्यू जनरेशन के ग्राफिक काड में significant improvement दिये significant upgrade किया और काफी कुछ नया किया है इन न्यू नेवी GPU में जो की इन GPU को इन नए GPU ग्राफिक काड को अपने पुराने जनरेशन से काफी अलग बनाता है और यहाँ पर मैं थैंक्स कहना चाहूंग AMD की marketing team को जिन्होंने मुझे यह card भिजा reviews के लिए इन न्यू नेवी GPU में RDNA, Radeon DNA जो की AMD का gaming DNA architecture है उसे TSMC के 7 nanometer के process node ने बनाया गया है इस वज़े से यह faster है, smaller है, low power consume करता है लेकिन जो performance है वो काफी जादा enhance हो गये compared to their previous generation, modern games के हिसाब से यहाँ पर इसमें AMD ने DDR6 memory का use किया है instead of HBM2 which is very cost effective and high performance क्योंकि HBM2 memory काफी ज्यादा महंगी है और यह भी एक वज़ा है कि Radeon 7 को discontinue करना पड़ा क्योंकि जो manufacturing cost ही वो काफी ज्यादा आ रही थी, performance होती अच्छी थी नहीं और memory के वज़े से, महंगी memory के वज़े से वो काफी ज्यादा महंगा था, यहाँ पर PCI Express, इन new cards में PCI Express 4.0 का भी support मिलता है which is I think unneeded for now क्योंकि जातर component हमें PCI Express 4.0 के नहीं मिलते हैं तो मुझे practically यह कितना impact डालता है performance में अभी मैं आपको नहीं बता सकता, यहाँ पर Radeon Media Engine भी मिलता है आपको encoding decoding के लिए, Radeon RX 5700 ने मिलते है 36 compute unit, वहीं पर 5700 XT है वहाँ पर हमें 40 compute unit, दोनीं card में 8GB की DDR6 VRAM दी गई है, और 5700 है वहाँ पर हमें 1465 MHz की base frequency मिलती है, 1725 MHz की boost frequency मिलती है और जो 5700 XT है वहाँ पर 1605 MHz की base frequency मिलती है, और 1905 MHz की boost frequency मिलती है, दोनें card में 3 displayport 1.4 और 1 HDMI port दिये गया है और additional power के लिए दोनों ही card में 8 pin प्लस 6 pin के power connectors भी दिये गए हैं तो on-purpose specifications की बात तो हो गई अब देखते हैं कि real world gaming performance क्या कहते हैं इन new graphic cards के बारे में तो here are the benchmarks दोनों ही card 1080p और 1440p गमें दोनों ही card 1080p और 1440p gaming में कमाल का performance दे रहे हैं आपको 1080p resolution में high और ultra settings में आपको 100 fps मिल रहे हैं वहीं पर 1440 1440p में भी आपको अच्छी settings में 80 90 fps तो मिल ही रहे हैं और यह दोनों ही card जैसे कि benchmark का रहे हैं यह दोनों ही card 1080p और 1440p gaming के लिए एक अच्छी choice है यहां पर आप 4K resolution में भी 5700XT के साथ gaming कर सकते हैं आपको settings थोड़ी settings adjust करनी पड़ेंगे आपको low और medium settings रखनी पड़ेंगे जिसमें आप 50-60 fps तब को मिली जाएंगे और किसी-किसी point में तो scenario थोड़ा change हो गया है अभी जो rx5700 का direct comparison है वो है RTX 2060 और rx5700XT का direct comparison है RTX 2060 Super नाई सिर्फ price-wise performance-wise भी इन चारोई card में जो 5700 है 5700XT है RTX 2060 2060 Super है इन चारोई card में कोई बहुत तादर difference नहीं है and in raw fps raw fps performance में AMD cards are much better यहां पर अगर price की बात करूं तो 5700 की जो एप्रोक्स प्राइज है वो 32 थाज़न रुपीज के आसपास में आपको मिलेगी reference card की जो price है और जो 5700XT है उसकी जो एप्रोक्स प्राइज है वो around 36,000 रुपीज है यहां पर अभी जिनके जो custom card है वो अभी market में नहीं आये शायद एक दो ब्रांट के मैं अभी leaks देखा हूं तो वो जल्दी market में available हो जाएंगे और वो cards थोड़े इनसे थोड़े से जाद ही महंगे रहेंगे क्योंकि इनसे थोड़े से महंगे ही रहेंगे क्योंकि वहाँ पर आपको better thermals मिलेंगे better जो cooling system रहेगा PCB सब custom made रहेगा तो उनकी price सोड़ी सी ज्यादा रहती है और इसी price point में जिस price point में इनके reference card है उसी price point में आपको 8x 2060 और 2070 sorry 8x 2060 and 2060 super card भी आपको मिल जाएंगे so now mid-re segment में भी nvidia को एक अच्छा खासा competition मिल रहा है AMD के new cards के तरफ से 5700 और 5700 XT के तरफ से ना सिर्फ price wise performance wise भी और मुझे लगता है कि AMD को यहाँ पर थोड़ी सी price और कम करनी चाहिए थी यह दोनों ही cards की वैसे भी AMD ने यहाँ पर launch के पहले ही एक बार price cut कर चुका है लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि जो price cut अगर जो price थोड़ी सी और कम होती तो recommended list में यह थोड़ी और उपर आ जाते and believe me इन दों ही cards की जो performance है वो बहतरीन है raw fps में इन new upgrades के साथ में सिर्फ raw fps चाहिए तो यहाँ पर आपके पास option है यह option आपके पास पहले नहीं था अब आप इन cards से choose कर सकते हो 5700 or 5700 xt की दोनों में से आपको कौन से चाहिए और अगर आप fame rate में compromise करने के लिए तयार है आपको detailing वाले games जादा चाहिए आपको rt core चाहिए टेंसर core चाहिए तो आप rtx series से card choose कर सकते हो rtx 2060, 2060 super और 2070 वगरा और यहाँ पर जो rtx 2060 super है महाँ पर उसके compare में आपको 5700 xt में raw fps में ज्यादा अच्छी performance मिलेगी यहाँ पर comparison के list में मैंने rtx 2070 को add नहीं किया क्योंकि nvidia ने rtx 2070 को discontinue कर दिया means replace कर दिया 2070 super से और 2070 super काफी सदा महंगा card है वो एक अलगी price point में है जो कि इन card के price point में वो नहीं है तो comparison का कोई मतलब भी नहीं बनता है और note करने वाल बाती है कि कुछ scenario में 5700 xt 890 70 super को भी beat कर रहा है इन card के अगर मैं कुछ extra features की बात करूँ तो यहाँ पर आपको मिलता है radio on image sharpening और इससा कुछ खास बड़ा मतलब मुझे देखने को नहीं मिला but you can play around the settings क्योंकि यहाँ पर आपको किसी प्रफॉर्मेंस पेनल्टी नहीं देना पड़ता है यहाँ पर आपको एक अच्छा कासा पैनल्टी परफॉर्मेंस पैनल्टी देना पड़ता है दोनों ही कार्ट में ब्लो स्टाइल फैन दिये गा है and the cooling solution is not that great ठीक है लेकिन इतने ज्यादा कुछ खास नहीं है और यह जो solution है यहाँ पर जो default fan curve है उसका tweak कर सकते हो अपनी साफ से जब आप उसे adjust करते हो तो temperatures down हो जाएंगे लेकिन जो noise है वो काफी ज्यादा बढ़ जाती है मुझे नहीं पता AMD ने किस क्या सोच के ऐसा किया क्योंकि जिस प्राइस पॉइंट में यह एवलेबल है 32-33 रुपाय का कार्ड है महाँ पर हमें एक backplate और glowing LED तो मिलने ही चाहिए यार backplate एक extra safety को add करता है और यह चीज़े AMD को देना चीज़ा है इवन जो मेरे सस्ते GTX 1060 है उसमें मुझे LED glowing logo मिलता है यहाँ पर बता नहीं AMD ने क्या सोचा इसके बारे में although हमें यह चीज़े 5700 XT में मिलती है लेकिन I think यहाँ पर AMD को 5700 में भी यह दोनों ही चीज़ों का ध्यान देना चाहिए था इस kind of याने यही कोई performance impact नहीं डालता लेकिन यार तोड़ा अच्छा looks देता है और एक safety add करता है तो यह चीज़े रहनी चाहिए थी इस price point में so guys जही था review in cards का मुझे उमीद आपको यह पसंद आई होगी EMD has done a very good job मैं बोलूँगा यहाँ पर अब Intel के बाद NVIDIA का number है मैं eagerly wait कर रहा हूँ इनके flagship card लिए क्योंकि यहाँ पर AMD ने अच्छा खासा तगड़ा competition add किया है इस segment में और NVIDIA को जबरदस्त है मैं मुझे उमीद है कि NVIDIA को थोड़ा पर शौक तो जरूर होगा होगा इस launch से यहाँ पर पहले हमारे पास कोई ऐसे choices नहीं थी कि इस segment हमें अच्छे FPS चाहिए अच्छा चीज़े कुछ भी चाहिए हमारे पास कुछ पहले चाहता है choice नहीं था था वो नहीं रहेगा और हमें एक अच्छा खासा competition देखने को मिलेगा आने वाले समय के मार्केट में तो देखते हैं अब AMD किस टाइप ए कार्ट्स आगे launch करता है अभी यहाँ पर ray tracing वगरा टेंसर को वगरा जो हमें NVIDIA offer कर रहा है वो चीज़े AMD अभी offer नहीं कर रहा है ल technology मुझे भी अच्छे लगती clarity detailing वगरा काफी अच्छी रहते हैं लिकिन फिर भी अगर किसको RAW FPS से मतलब है बाके सब चीज़ों से मतलब नहीं है तो definitely यहाँ पर उनके लिए अभी एक अच्छा option है AMD के new cards के साथ में इसके बारे में आपकर कहना चाते हैं मुझे आप comment section में जरूर पते हैं कि आपकी opinions भी मुझे आप जरूर शेर करें comment section में so guys उम्मिद करता हूं कि वडियो पसंद आई होगी तो like करें share करें comment करें and don't forget to subscribe my channel this is Prasun Malviya and I'll see you in the next one